तो चलिए गाइस, आज के वीडियो में हम लोग S block के एलिमेंट का दसवें नंबर का लेक्चर देखने जा रहे हैं, लेक्चर नंबर टेन, जिसका नाम है विलायकन प्रवृत्ति, जिसको हम लोग कहते हैं सॉल्वेशन नेचर। सो गाइस, इस टाइप से क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में आए हैं, आपके टू से थ्री मार्क्स के लिए आए हैं कि जो S block के एलिमेंट होते हैं उनकी विलायकन प्रवृत्ति को समझाइए। विलायकन प्रवृत्ति और संकुलन प्रवृत्ति दोनों एक साथ आते हैं लॉन्ग टाइप के रूप में। तो संकुलन प्रवृत्ति मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ जो कॉम्प्लेक्सन टेंडेंसीज है। यहाँ पर हम लोग सॉल्वेशन नेचर देखने वाले हैं, मतलब विलायकन प्रवृत्ति, S block के एलिमेंट की विलायकन प्रवृत्ति को समझाइए। तो काफ़ी छोटा सा ही टॉपिक है गाइस और बहुत ही ईजी टॉपिक है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को S block के एलिमेंट, जैसा कि आपको पता ही है कि दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है S block के एलिमेंट को, group one and group two. Group one जिसको हम लोग क्या कहते हैं, क्षार धातु, जिसको हम लोग एल्केलाई मेटल भी कहते हैं। और एल्केलाई मेटल का मैं आप लोगों को पहले बता दूंगी कि एल्केलाई मेटल में जो भी सॉल्ट वगैरह है वो वाटर में कैसे घुलते हैं, ये सब चीज़ हम लोग इसका सॉल्वेशन नेचर देखेंगे। पहले तो मैं एल्केलाई मेटल का बता दूंगी, देन उसके बाद हम लोग क्षारीय मृदा धातु का भी देखेंगे, एल्केलाइन अर्थ मेटल का भी देखेंगे। तो बहुत ही इजी सा नोट्स मैंने प्रिपेयर किया हुआ है गाइस, लास्ट तक जरूर देखना। इसके अलावा S block के बहुत सारे लेक्चर अपलोड हो चुके हैं गाइस, जो कि आप लोगों को मेरे चैनल के playlist में मिल जाएंगे, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने उसका लिंक डाला हुआ है, आप लोग एक बार चेक जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वेरी इजी टॉपिक। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले क्षार धातु का देखेंगे, एल्कलाई मेटल का। तो देखिए यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, पॉइंट वाइज मैंने लिखा हुआ है। सो गाइस, जैसे एग्जाम में आता है ना तो पैराग्राफ टाइप आप लोग मत लिखना, क्योंकि वो हम लोग इलेवन ट्वेल्थ तक लिखते थे पैराग्राफ टाइप से। लेकिन बीएससी में क्या होता है, जब आप लिख, लिखोगे तो ऐसा पैराग्राफ टाइप लिखोगे तो उतने अच्छे मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे। तो हमेशा आपको पॉइंट डाल डाल करके लिखना है। तो पॉइंट डाल डाल करके लिखने से आपको याद भी अच्छे से हो जाता है और टॉपिक थोड़ा सा, मतलब जो नोट्स है थोड़ा सा आप लोगों का बड़ा भी दिखाई देता है। तो क्षार धातुओं के सॉल्ट जल में घुलकर आयन देते हैं और इन्हीं के द्वारा वे विद्युत का चालन करते हैं। तो चलिए इस पॉइंट को मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करती करती हूँ। क्या कहा जा रहा है, क्षार धातुओं के सॉल्ट। सॉल्ट मतलब आप लोग क्या समझते हो समझते हो जैसे क्षार धातु में क्या आता है आपका, सोडियम आता है, Na। तो NaCl क्या है, सोडियम का सॉल्ट है। तो जैसे ही हम लोग NaCl को वाटर में घोलते हैं तो वो अपने आयनों में क्या हो जाते हैं, विभक्त हो जाते हैं। जैसे कि NaCl है, हम लोगों ने मान लो सपोज इसको पानी में घोल दिया तो NaCl जो है वो अपने आयनों में विभक्त हो जाते हैं, Na प्लस और Cl माइनस। Na प्लस मतलब ये क्या है, सोडियम आयन है जो कि धन आयन है, पॉजिटिव चार्ज वाले आयन है, और क्लोरीन आयन, क्लोराइड आयन मतलब Cl माइनस जो कि आपका ऋण आयन है। तो कहने का मतलब है कि जो S block के एलिमेंट के जो सॉल्ट होते हैं, जैसे एग्जांपल के लिए NaCl और भी बहुत सारे हैं, जस्ट एग्जांपल मैंने NaCl लिया हुआ है आप लोगों को समझाने के लिए। तो मान लो हमने NaCl को हम वाटर में घोलते हैं तो वो अपने आयनों में विभक्त हो जाते हैं। आप एक ग्लास लीजिए, उसमें NaCl को घोलिए, वहां पे उनके आयन जो है वो विभक्त हो जाएंगे Na प्लस और Cl माइनस आयन में। अब जैसे ही अपने आयनों में विभक्त हो जाते हैं तो ये जो इनके आयन होते हैं उनको वाटर के मॉलिक्यूल चारों ओर से क्या कर लेते हैं, घेर लेते हैं, चाहे Na प्लस को की बात हो चाहे Cl माइनस की बात हो।
इन दोनों आयनों को, चाहे धन आयन हो चाहे ऋण आयन हो, इन दोनों आयनों को जो वाटर के मॉलिक्यूल होते हैं वो क्या कर लेते हैं, चारों ओर से घेर लेते हैं। और इस क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, जल योजन या फिर हाइड्रेशन कहते हैं। चलिए आगे मैं आप लोगों को नोट्स में बताती हूँ। तो इतना आप लोगों को क्लियर हुआ कि जब हम लोग क्षार धातु के सॉल्ट को वाटर में घोलते हैं तो वो अपने आयनों में विभक्त हो जाते हैं। इसी पॉइंट को यहाँ पर लिखा गया है कि क्षार धातुओं के या फिर अल्कलाई मेटल के सॉल्ट जल में घुलकर आयन देते हैं और इन्हीं के द्वारा वे विद्युत का चालन करते हैं। विद्युत का चालन मतलब जैसे कि आप लोगों ने सुना है ना नमक के पानी को, जैसे कि जैसे Na प्लस और Cl माइनस है, यहाँ पे अगर हम लोग इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई वगैरह करें, विद्युत चालन करें तो आसानी से हो जाता है। क्यों? क्योंकि इसके आयनों के द्वारा क्या होता है, इलेक्ट्रिक करंट जो है वो सप्लाई होता है या फिर विद्युत का चालन होता है। ये आयन वाटर के मॉलिक्यूल से जल योजित हो जाते हैं। मैंने कुछ टाइम पहले ही बताया था कि जो आयन होते हैं उसे वाटर के मॉलिक्यूल चारों ओर से घेर लेते हैं। इस क्रिया को हम लोग जल योजन कहते हैं या फिर हाइड्रेशन कहते हैं या फिर हाइड्रेटेड कहते हैं। जो आयन होते हैं वो वाटर के मॉलिक्यूल के द्वारा क्या हो जाते हैं, हाइड्रेटेड हो जाते हैं, अर्थात घिर जाते हैं। जो आयन है उसको चारों ओर से वाटर के मॉलिक्यूल क्या कर लेते हैं, घेर लेते हैं। इसी क्रिया को हम लोग विलायकन या फिर जल योजन कहते हैं। तो चलिए देखिए विलायकन ऊर्जा क्या होता है या फिर सॉल्वेशन एनर्जी। आयनों के जल योजन से कुछ मात्रा में ऊर्जा उत्सर्जित होता है। जैसे यहाँ पे मैंने बताया कि जो आयन होते हैं वो क्या हो जाते हैं, जल योजित हो जाते हैं। तो इसके जल योजन से कुछ एनर्जी उत्पन्न होता है, कुछ ऊर्जा उत्पन्न होता है। उसी ऊर्जा को हम लोग विलायकन ऊर्जा या फिर जल योजन ऊर्जा कहते हैं या फिर सॉल्वेशन एनर्जी कहते हैं। समझ आया आप लोगों को? दोनों पॉइंट क्लियर हुआ। क्या क्या कहा मैंने? क्षार धातु के साल्ट को जब हम पानी में घोल रहे हैं तो वहां से आयन दे रहे हैं और उन आयनों के द्वारा विद्युत का चालन हो रहा है। उन आयनों को वाटर के मॉलिक्यूल चारों ओर से घेर लेते हैं। इस क्रिया को हम लोग जल योजन कहते हैं। जल योजन से कुछ मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होता है जिसको हम लोग जल योजन ऊर्जा कहते हैं या फिर विलायकन ऊर्जा कहते हैं। बहुत ही ईजी है, दो तीन पॉइंट। अब चलिए आगे देखिए, आयन का साइज जितना छोटा होगा उसका जल योजन उतना ही अधिक होगा। क्षार धातुओं की श्रेणी में सबसे छोटा धनायन लिथियम आयन है, जबकि सबसे बड़ा धनायन सीजियम आयन है। अतः लिथियम आयन का जल योजन अधिक होगा। दे, तो देखिए इसमें यह कहा जा रहा है कि जो आयन छोटा होगा उसका जल योजन ज्यादा होगा, मतलब उसको वाटर के मॉलिक्यूल जो है वो ज्यादा घेरेंगे। तो छोटा धन आयन हमारे S block के एलिमेंट में क्या है, लिथियम। मैं शुरू से बताते आ रही हूँ कि लिथियम जो है वो, जो लिथियम एटम है, जो लिथियम आयन है, उसका जो एटॉमिक रेडियस है या फिर उसका साइज जो है वो सबसे छोटा होता है। इसीलिए जो लिथियम आयन होते हैं, जो लिथियम धनायन होते हैं, उनका जल योजन ज़्यादा होता है, जबकि या ये जो आपका सीजियम आयन है वो सबसे बड़ा धनायन होता है, अतः लिथियम का जल योजन अधिक होगा। तो जिस भी आयन का साइज छोटा होगा उसका जल योजन जो है वो अधिक होगा। तो यहाँ तक क्लियर हुआ आपको? थ्री पॉइंट लिख लोगे, बहुत ही ईजी है गाइस। अब चलिए और भी आगे हम लोग पॉइंट्स देखते हैं। तो देखिए पॉइंट्स में आप लिखते हो ना तो आसानी से आपको याद तो हो ही जाता है, साथ में टॉपिक इजी भी लगता है।
जलयोजित लिथियम की त्रिज्या अधिक होने के कारण क्या कहा जा रहा है, जलयोजित लिथियम की त्रिज्या अधिक होने के कारण वह धीमे वेग से विचरण करेगा, जिसके कारण उसकी चालकता कम होगी। विलयन में आयनिक चालकता का क्रम निम्न है। अब देखिए, हालांकि लिथियम का जो त्रिज्या है वो कम है, लेकिन जैसे वो जल योजित हो जाएगा, चारों ओर से उसके वाटर के मॉलिक्यूल घेर लेंगे, उसकी आयनिक त्रिज्या क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो त्रिज्या अधिक होने के कारण अब क्या करेगा, वो धीमे वेग से जो है वो विचरित विचरण करेगा, मतलब उसकी जो गति है वो क्या हो जाएगी, धीमी हो जाएगी, जिससे उसकी चालकता, मतलब चालकता मतलब आप समझ रहे हो ना, वो भी कम हो जाएगा। तो विलयन में आयनिक चालकता का जो क्रम है, जो भी हम लोग S block के एलिमेंट में जो भी आयन वगैरह है उसका जो क्रम है वो इस प्रकार से होता है। पहला तो लिथियम आयन का सबसे कम होता है, देन सोडियम आयन का थोड़ा ज़्यादा, पोटेशियम आयन का और ज़्यादा, रुबिडियम आयन का थोड़ा और ज़्यादा, और सीजियम क्योंकि सबसे बड़ा है तो उसका और भी ज़्यादा है ना। तो ये इसकी चालकता का क्रम है। तो यहाँ तक क्लियर हुआ गाइस। तो ये हमारा कंप्लीट होता है क्षार धातु का, एल्केलाई मेटल का। तो ये चार पांच पॉइंट लिख लेना गाइस आप लोग कि इसमें सॉल्वेशन प्रवृत्ति कैसी, बस हमको इसमें ये बताना है कि वाटर में कैसे घुलते हैं, इसके सॉल्ट कैसे घुलते हैं, विलायकन ऊर्जा क्या होगा, यही सब चीज़ हमको इसमें बताना है, किसमें, आपके विलायकन प्रवृत्ति में। तो क्षार धातु का समझ में आ गया, याद करना गाइस आप लोगों को पूरे पॉइंट्स। अब चलिए हम लोग क्या देखने वाले हैं, क्षारीय मृदा धातु, एल्केलाइन अर्थ मेटल। क्या क्या आता है एल्केलाइन अर्थ मेटल के अंतर्गत, बेरिलियम, मैग्नीशियम, स्ट्रांजियम, रेडियम, यही सब आता है ना क्षारीय मृदा धातु के अंतर्गत। तो देखिए इसमें फर्स्ट पॉइंट क्या कहा जा रहा है, क्षारीय मृदा धातु आयन सरलता से जलयोजित हो जाते हैं, जैसे M G C L two, six H two O, C A C L two, six H two O. तो देखिए जैसे कि हम लोग क्षार धातु में अभी देखे थे, वहाँ भी जल योजन हो रहा था। जल योजन मतलब आप समझ रहे हो ना कि जो आ, जो भी इनके सॉल्ट होंगे, जो भी इनके आयन होंगे, उनको वाटर के मॉलिक्यूल चारों तरफ से जो है वो घेर लेते हैं, ये इनका जल योजन कहलाता है। तो अगर हम लोग दोनों में कंपेयर करें कि क्षार धातु में ज़्यादा जल योजन होता है कि क्षारीय मृदा धातु में ज़्यादा जल योजन होता है, तो इसका आंसर ये है कि जो हमारे एल्केलाइन अर्थ मेटल होते हैं, मतलब जो क्षारीय मृदा धातु होते हैं, वो जल्दी से जल योजित हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे आप देख सकते हो M G C L two, तो इसके साथ six H two O, water के सिक्स मॉलिक्यूल जो है वो इसके साथ जुड़ गए हैं, C A C L two, six H two O. तो ये सब जो है वो यही बताना चाह रहे हैं कि जो एल्केलाइन अर्थ मेटल होते हैं उसमें जल योजन ज़्यादा अच्छे से होता है। इन आयनों की जल योजन ऊर्जा, जल योजन ऊर्जा मतलब आप समझ रहे हो ना कि जल योजन होने से कुछ एनर्जी जो है वो उत्पन्न होता है, कुछ एनर्जी जो है वो रिलीज होता है, उसी को हम लोग जल योजन ऊर्जा कहते हैं। तो इन आयनों की जल योजन ऊर्जा क्षार धातु आयनों की जल योजन ऊर्जा की तुलना में बहुत अधिक होती है। इसका मुख्य कारण है क्षारीय मृदा धातु आयनों का छोटा आकार।
तो देखिए इसका मेन रीज़न ये है कि क्षारीय मृदा धातु का जल योजन ज़्यादा इसलिए होता है क्योंकि जो आपका क्षारीय मृदा धातु का आयन होता है उसका जो है वो आकार छोटा होता है, तो इस वजह से इनकी जल योजन ऊर्जा क्षार धातुओं से जो है वो अधिक होती है। बेरिलियम व मैग्नीशियम आयनों की आयनिक त्रिज्या कम होने के कारण इनकी जल योजन ऊर्जा काफ़ी अधिक होती है। तो देखिए इनके जो भी आयन है उनकी जो आयनिक त्रिज्या है, मतलब कहने का मतलब है कि इनका जो आयनों का साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है और छोटे साइज़ होने के कारण ही इनकी जल योजन ऊर्जा क्या होती है, बढ़ जाती है। तो मैंने शुरू में ही आप लोगों को बताया था कि जिस भी एटम का, जिस भी आयन का साइज़ जितना ज़्यादा छोटा रहेगा उसकी जल योजन ऊर्जा उतनी ही ज़्यादा रहेगी और आयन का साइज़ जितना ज़्यादा बड़ा रहेगा उसकी जल योजन ऊर्जा जो है वो उतनी ही कम होगी। तो यहाँ पे देखिए बेरिलियम सल्फेट और मैग्नीशियम सल्फेट जल में घुलनशील होते हैं। सी ए सी ओ फोर मतलब कैल्शियम सल्फेट बहुत कम घुलनशील है, जबकि सी आर एस ओ फोर व बी ए एस ओ फोर अघुलनशील है। तो बस इसके यही यही सब बताया जा रहा है कि ये सब पानी में किस प्रकार से घुलते हैं, कैसे इनकी घुलनशीलता ज़्यादा है, किसकी कम है। तो ये है गाइज आपका एल्केलाइन अर्थ मेटल का। तो इतना भी आप लोग लिखते हो आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। तो ये हमारा कंप्लीट होता है सॉल्वेशन नेचर, जिसको हम लोग कहते हैं विलायकन प्रवृत्ति। बहुत ही ईजी है गाइज। तो आई होप आज का टॉपिक भी आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा and thank you so much for watching.